नहाई खाय के साथ 17 नवंबर को चछट पूजा की पर्व की शुरुआत हुई चछट पूजा की शुरुआत नहाई खाय की साथ हुई अगले दिन चछट व्रधारियों ने खरना, अरग्य और पारन किया आज साएं ढलते सूर्य को अर्ग्य देकर व्रध्धारियों ने खुशाली की कामना थी। छट पूजा में विशेश तौर पर सूर्य देवता और छट माता की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि इनकी पूजा से संतान प्राप्ती, संतान की रक्षा और सुक सम्रिद्धी का वर्दान मिलता है। चार दिनों तक चलने वाला यह महापर्व मुख्य तोर पर बिहार, जारखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश में धूमधाम से मनाया जाता है। आज छट पूजा का तीसरा दिन रहा। आज ढलते हुए भगवान सूर्य को अरखे दिया गया। सूर्यास्त की शुरुवात पांच बचकर 26 मिनित पर भूए। इससे पूर्व गंगा के तमाम घाटों पर व्रधारियों की भारी भीड उमडी। व्रधारियों से गंगा के घाट पटे हुए नजर आए। छट घाट की तरफ जाते हुए रास्ते में महिलाएं गीत भी गाती नजर आए। चारों और धूप दीप जलते नजर आए। बताते चलें की छट पर्व का तीसरा दिन जिसे संध्या अर्गे के नाम से जाना जा पूजा के लिए लोग प्रसाद जैसे ठेकुआ चावल के लड़ू बनाते हैं। जट पूजा के लिए बांस की बनी एक टोकरी ली जाती हैं जिसमें पूजा के प्रसाद, फल, फूल, आधी अच्छे से सजाए जाते हैं। एक सूप में नारियल, पांच प्रकार के फल र प्रक्रमा करती हैं। अर्गी देते समय सूर्य देव को दूद और जल चरहाया जाता है। उसके बाद लोग सारा सामान लेकर घर आ जाते हैं। पूरानिक मानेताओं के अनुसार सांग काल में सूर्य अपनी पत्नी प्रत्यूशा के साथ रहते हैं। इसलिए छट पूजा में शाम के समय सूर्य की अंतिम किरन प्रत्यूशा को अर्गी देकर उनकी उपासना की जाती है। सोमवार को उकते हुए भगवान सूर्य को अर्गी देकर छट प्रत का परायन किया जाएगा।